अपने हनुमान और जामउन्थ की कहानी तो सुनी ही होगी जिसमें जामउन्थ हनुमान को उनकी शक्तियों के बारे में बताते हैं और फिर हनुमान वो कर देते हैं जो किसी ने सोचा नहीं था दरसल हम सबी के अंदर मुश्किल से मुश्किल काम करने की शमता होती है लेकिन हमें ही अपनी ताकत का अंदाजा नहीं होता और जब हमें इसका पता चलता है फिर हम कुछ भी कर जाते हैं ऐसा ही कुछ हुए एक शक्स के साथ जिसका बजन करीब 142 किलो था और आज उसने अपना बजन 72 किलो कर लिया है अब इस लड़के का बजन मातर 70 किलो रह गया है अपनी ट्रांसफर्मिशन स्टोरी उसने एक इंटर्वी के दौरान शेयर की इस्टाग्राम पर इस लड़के के ट्रांसफर्मिशन वीडियो को 6 लाग से ज्यादा लोग देख चुके हैं इस लड़के को पहले ट्रिपल एक्सल साइज के कपड़े आते थे लेकिन फैट टू फिट होने के बाद उसे एस साइज के कपड़े आ जाते हैं इस लड़के ने ये मुश्किल काम मातर 18 महीने में किया है अब आप सोच रहे होंगे आखिर ये लड़का है कौन दरसल 70 किलो बजन कम करने वाले लड़के का नाम नित पुवी है जिसकी उम्र महचचब बिस साल है और वह लंदन में रहता है एक इंटर्वी के दौरान नित ने बताया कि वो हक्ते में लगवाग 350 पाउंड यानी करीब 32,000 रुपए आनलाइन फूट पर ही खर्च किया करते थे एक बार मेरी गल्फरेंड ने मुझे कहा था कि मेरे शरीक का साइच हुच ज़्यादा बढ़ गया है और मैं मोटा हो गया हूँ उस टेंशन में मैं और भी ज़्यादा खाने लगा और मेरा बजन और भी ज़्यादा बढ़ गया मेरी गल्फरेंड ने मुझे कई बार अपने तरीके से बदलने की कोशिश की लेकिन उससे मैं खुश नहीं था क्योंकि मुझे ज़्याद खाने की आदत हो गई थी और मैं खाना नहीं चोड़ सकता था इसका नतीजा यह हुआ कि 2020 में नित का ब्रेक अप हो गया इसके बाद वै डिप्रेशन में चला गया उसका लगातार बजन बढ़ता गया और वै 122 किलो तक पहुँच गया इसके बाद मैं थने खुद को बदलने का फैसला किया और बोडी ट्रांस्फोर्मेशन का गोल सेट किया और अपना बजन कम कर लिया अपनी फिट होने की जर्नी के बारे मैं नित बताते हैं मैंने बाहर का खाना पूरी तरह छोड़ दिया और ऑनलाइन फूड ओर्डर करना भी बंद कर दिया मैंने हर हफते 5 दिन करीब 1.5 घंटा एक्सरसाइज करनी शुरू की और 3 महीने में ही मुझे रिजल्ट दिखनी लगे और 18 महीनों में मेरा करीब 72 किलो बजन कम हो गया और आम मुझे इस बात की खुशी है कि यह मुझे इसमाइल साइज के कपड़े आने लगे हैं आखिर में नित पूरे आत्मिश्वास से कहते हैं कि जब तक आप खुद को प्यार नहीं करेंगे तो कैसे कोई आपसे प्यार कर सकता है और अब मैं उदास नहीं रहता और बहुत अच्छे मैसूस करता हूँ दरसल हम सबी कुछ भी कर सकते हैं बस जरूरत है उसे लक्ष बना कर उस पर फोकस करनेगी